हिमाचल में vidhansabha की स्थानीय निधि लेखा समिति ने जिला बिलासपुर में बचत भवन में अलग अलग विभागों के अधिकारियों के साथ में बैठक कर अलग अलग लेखा परीक्षा प्रतिवेदनों में उल्लेखित ऑडिट पैरों की समीक्षा की और बैठक की अध्यक्षता स्थानीय निधि लेखा समिति के अध्यक्ष इंद्र दत्त लखनपाल ने की। बैठक में जिला के सभी शहरी निकायों, जिसमें नगर परिषद, सदर नगर परिषद, नैना देवी जी और नगर पंचायत शाहतलाई द्वारा गत तीन सालों में शहरी क्षेत्र में किए गए सभी विकास कार्यों की समीक्षा की गई। और आपको बता दें, बैठक में कमेटी ने जिला में सभी मंदिर ट्रस्ट, जिसमें नैना देवी जी के तेरह ऑडिट पैरों और बाबा बालकनाथ जी एक सौ इकसठ ऑडिट पैरों, लक्ष्मी नारायण बिलासपुर के ग्यारह ऑडिट पैरों पर अधिकारियों से जवाब तलब किया। तो आपको बता दें कि हिमाचल में vidhansabha की स्थानीय निधि लेखा समिति ने जिला बिलासपुर में बचत भवन में अलग अलग विभागों के अधिकारियों के साथ में बैठक कर अलग अलग लेखा परीक्षा प्रतिवेदनों में उल्लेखित ऑडिट पैरों की समीक्षा की। और इसी के साथ आपको यह भी बता दें कि बैठक की अध्यक्षता स्थानीय निधि लेखा समिति के अध्यक्ष इंद्रदत्त लखनपाल ने की और बैठक में जिला के सभी शहरी निकायों, जिसमें नगर परिषद, सदर नगर परिषद और नैना देवी जी और नगर पंचायत शाहतलाई द्वारा बीते तीन सालों में शहरी क्षेत्र में किए गए सभी विकास कार्यों की समीक्षा की गई। और बैठक में कमेटी ने जिला में सभी मंदिर ट्रस्ट, जिसमें नैना देवी जी के तेरह ऑडिट पैरों और बाबा बालकनाथ जी के एक सौ इकसठ ऑडिट पैरों, लक्ष्मी नारायण जी के बिलासपुर के ग्यारह ऑडिट पैरों पर अधिकारियों से जवाब तलब किया है। तो आपको बिलासपुर से खबर बता रहे हैं, जहां पर अध्यक्षता इंद्र दत्त लखनपाल की ओर से की गई और बैठक में तीन साल के कामकाज पर चर्चा की गई। और आपको बता दें कि इस बैठक में अधिकारियों से जवाब तलब भी किया गया और अलग अलग विभागों के अधिकारियों के साथ ये बैठक ली गई और बैठक की अध्यक्षता स्थानीय निधि लेखा समिति के अध्यक्ष इंद्र दत्त लखनपाल ने की और बैठक में जिला के सभी शहरी निकायों में, जिसमें नगर परिषद, सदर नगर परिषद नैना देवी जी और नगर पंचायत शाहतलाई द्वारा बीते तीन सालों में शहरी क्षेत्र में किए गए सभी विकास कार्यों की समीक्षा की गई। बैठक में कमेटी ने जिले में सभी मंदिर ट्रस्ट, जिनमें नैना देवी के तेरह ऑडिट पैरों और बाबा बालकनाथ एक सौ इकसठ ऑडिट पैरों, लक्ष्मी नारायण बिलासपुर के ग्यारह ऑडिट पैरों पर अधिकारियों से जवाब तलब किया। शिमला जिला के कोट।